गाइज आज की इस वीडियो में हम bihar deled के entrance exam में प्रीवियस ईयर पूछे गए विद्युत चैप्टर, इस टॉपिक से जो क्वेश्चंस पूछे गए थे आपके एग्जाम में पिछले साल, जो कई डेज तक एग्जाम हुआ था उन सभी डेज में, ठीक ना, उन्हीं के क्वेश्चंस आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं। और ये टॉपिक आपका सिलेबस में भी दिया गया है और सारे टॉपिक मैं आपको दिखा दूंगा जिससे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। देखिए यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं जिस टॉपिक से आपके एग्जाम में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पूछे गए हैं, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। और ये टॉपिक आपका सिलेबस में भी दिया गया है। और देखिए एक टॉपिक दे रखा है विद्युत चुंबकीय अभिप्रेरण, इस सिद्धांत की खोज किसने की थी, इससे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। इसकी खोज दोस्तों किसने की थी, माइकल फेराडे ने। अब एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि आखिर जो है माइकल फेराडे के सिद्धांत पर कौन कार्य करता है। ऑप्शन में दे देगा विद्युत जनरेटर, विद्युत मोटर, ट्रांसफार्मर, और भी एक और ऑप्शन में दे देगा उसमें जैसे जनित्र लिख देगा या डायनेमो लिख देगा, तो आपको पता होगा तभी आप बता पाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है धारा का मात्रक क्या है। कहने का मतलब ये है कि जो विद्युत धारा होता है उसे किसमें मापा जाता है। जैसे लंबाई को दोस्तों मीटर में मापा जाता है, तो इसी तरीके से दोस्तों धारा को जो है ना एम्पियर में मापा जाता है। और अगर आपसे पूछा जाए कि विद्युत धारा को किस यंत्र के द्वारा मापा जाता है तो उसे हम एमीटर कहते हैं, ठीक है ना। और अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों कि कुलाम किसका मात्रक है, कुलाम में किसको मापा जाता है, तो इलेक्ट्रिक चार्ज, विद्युत आवेश को कुलाम में मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिरोध, ठीक ना, प्रतिरोध को इंग्लिश में हम रेजिस्टेंस कहते हैं। प्रतिरोध तार की लंबाई के डैश होता है तथा तार की मोटाई के डैश होता है। इसका सही आंसर होगा दोस्तों प्रतिरोध जो रेजिस्टेंस होता है ना, ये तार की लंबाई के समानुपाती तथा तार की मोटाई के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है ना। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है। देखिए प्रतिरोध को हम किस में मापते हैं दोस्तों, तो प्रतिरोध को हम ओम में मापते हैं, और अगर यंत्र पूछा जाए तो ओम मीटर के द्वारा मापते हैं, ठीक है ना। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, ठीक है ना, इसका सही आंसर ऑप्शन डी होगा। ये दोनों ए एंड सी दोनों होगा। अब इसको सॉल्व भी करेंगे तो एक मीटर से एक मीटर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो ओम गुना में यहाँ पर मीटर बचेगा, तो बात तो वही है, ठीक है ना। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस धातु के प्रतिरोध रेजिस्टेंस का मान 4.2 केल्विन ताप पर शून्य हो जाता है या होता है। इसका सही आंसर होगा एच जी। एच जी का मतलब क्या है, मरकरी, ठीक है ना, ये उसका साइन है, मतलब सिंबल, ठीक है ना। और मरकरी को हम हिंदी में क्या कहते हैं, पारा भी कहते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। शुष्क सेल, जो ड्राई सेल होता है, जिसका यूज फोन में किया जाता है, घड़ी में किया जाता है, ठीक है ना। तो शुष्क सेल का जो कैथोड ऋण पात, जैसे आपने सेल दिखे देखे होंगे ड्राई सेल, इसमें क्या होता है, एक साइड पॉजिटिव साइड होता है और एक निगेटिव साइड होता है। तो ऋण पात्र किस धातु का बना होता है, तो ये बना होता है दोस्तों जिंक का, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राथमिक सेल का उदाहरण है कौन सा जो है प्राथमिक सेल के अंतर्गत आता है, तो ये है दोस्तों सभी, ठीक है ना। वोल्टीय सेल, डेनियल सेल, लेलांसी सेल, ये सारे जो है प्राथमिक सेल के अंतर्गत आते हैं। देखिए प्राथमिक सेल के बारे में दोस्तों और आपको पता होना चाहिए। प्राथमिक सेल जो है ना, ये ऐसे सेल होते हैं जब इसका चार्ज खत्म हो जाता है, जब ये डिस्चार्ज हो जाते हैं तो ये दोबारा चार्ज नहीं हो सकता। लेकिन हमारे फ़ोन में जो बैटरी यूज़ होता है ये लिथियम आयन बैटरी होता है, तो ये चार्जेबल होता है। लेकिन घड़ी में छोटे वाला एक बैटरी आपने देखे होंगे, और भी कई सारे बैटरी होते हैं, तो उसको चार्ज नहीं किया जा सकता है। तो ये सभी प्राथमिक सेल के उदाहरण है। अब देखिए निम्न में से द्वितीयक सेल का उदाहरण है, कौन सा द्वितीयक सेल का उदाहरण है? इसका सही आंसर होगा ये सभी, लोहा निकेल सेल, क्षारीय संचायक सेल और सीसा संचायक सेल। अब ये जो द्वितीयक सेल होता है ना दोस्तों, ये रिचार्जेबल बैटरी होता है, ठीक है ना, इसे हम रिचार्जेबल बैटरी कहते हैं इंग्लिश में, और इसे दोबारा चार्ज किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8, सीमा नहीं है ये, सीसा संचायक सेलों में लगी पीबी, पीबी को हम इंग्लिश में लेड कहते हैं और हिंदी में सीसा कहते हैं, ठीक ना। तो सीसा संचायक सेलों में लगी लेड की प्लेटों में क्या भरा होता है? तो इसमें भरा होता है दोस्तों लेड, जिसे जिसका सिंबल है पीबी, और लेड ऑक्साइड, ठीक है ना। सही आंसर ऑप्शन डी होगा। चलिए, और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि ये कौन सा है, द्वितीयक सेल है या प्राथमिक, तो ये द्वितीयक सेल के अंतर्गत आता है। सौर सेल बने होते हैं, सौर सेल दोस्तों किसके बने होते हैं, ठीक है ना, ये द्वितीयक सेल के अंतर्गत आएगा क्योंकि इसको जो है दोबारा से चार्ज किया जाता है, ठीक है ना, ये तो आपको पता ही है। और ये जो सौर सेल होते हैं ये क्या करते हैं दोस्तों, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। जो सौर सेल होता है ना, ये क्या करता है, तो सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में चेंज करता है। ये किसका बना होता है? ये बना होता है दोस्तों सिलिकॉन का, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से सर्वाधिक सुचालक, मतलब कि जो सबसे अच्छा कंडक्टर है विद्युत का, वो कौन सा है? चांदी, लोहा, निकल, एल्यूमिनियम। तो सही आंसर होगा दोस्तों चांदी, ठीक है ना। चलिए आगे क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसी युक्ति जो यांत्रिक ऊर्जा को, मैकेनिकल एनर्जी को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करती है, मतलब चेंज कर देता है, तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों जनित्र, ठीक है ना, विद्युत जनरेटर, जिसे हम डायनेमो भी कहते हैं, ठीक है ना। इसका सही आंसर यही होगा। यांत्रिक ऊर्जा को ये क्या करता है, विद्युत ऊर्जा में चेंज कर देता है। अब ये कहाँ कहाँ यूज किया जाता है, तो डायनेमो का यूज दोस्तों पवन चक्की में भी किया जाता है। उसके बाद दोस्तों बांध के नीचे जो है ना, आपको पता है बांध से बिजली बनाया जाता है, तो वहां पर डायनेमो लगा हुआ होता है और ऊपर से जो जल जो स्थिर होता है उसको नीचे जब गिराया जाता है तो उससे क्या है, डायनेमो जो है घूमता है, तो वो जल जो है ना वो यांत्रिक ऊर्जा पैदा करती है, जिससे डायनेमो चलता है और यांत्रिक ऊर्जा जो है विद्युत ऊर्जा में चेंज हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत जनित कार्य करता है। अब देखिए आ गया ना क्वेश्चन, विद्युत जनित या फिर कह सकते हो डायनेमो किस सिद्धांत पर कार्य करता है। तो यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट दोस्तों कंफ्यूज होते हैं। देखिए विद्युत जनित जो है ना, इलेक्ट्रिक जो जनरेटर होता है, ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। अब इस सिद्धांत की खोज किसने की थी, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, माइकल फेराडे ने किया था। अब दोस्तों कई बार क्या है ना कि ऑप्शन में विद्युत चुंबकीय प्रेरण के स्थान पर जो है ना आ, आपको लिख दिया जाएगा यहाँ पर माइकल फेराडे के सिद्धांत पर, ऑप्शन में ये लिख देगा। तो बात वही है, क्योंकि उसने उसकी खोज की थी तो उसके नाम के आधार पर भी ऑप्शन में दे दिया जाता है, मतलब कि बोला जाता है उसके नाम के आधार पर भी इस सिद्धांत का नाम रखा गया है, ये भी याद रखिएगा। और इंग्लिश में भी ऑप्शन कई बार दे दिया जाता है, तो इंग्लिश में हम क्या कहते हैं इसको, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये टॉपिक यहाँ पर दिया भी गया है। और देखिए एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है, जैसे दोस्तों विद्युत मोटर जो है ना, ये किस सिद्धांत, मतलब कि ये क्या करता है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित करता है या यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। तो देखिए विद्युत मोटर का उपयोग कहाँ कहाँ पर होता है, विद्युत मोटर का उपयोग दोस्तों इलेक्ट्रिक फैन में होता है, इसका मिक्सर में किया जाता है, वॉशिंग मशीन में किया जाता है। तो आपने एक चीज नोटिस करे होंगे कि ये चलता कैसे, विद्युत से ही चलता है। तो विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में चेंज कर देता है और यांत्रिक ऊर्जा के द्वारा जो कार्य होता है वो हम देख भी सकते हैं, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, और देखिए अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों कि विद्युत मोटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो आपको बताना है विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर और विद्युत जनरेटर विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर, ठीक है ना। चलिए आगे करते हैं क्वेश्चंस। विद्युत जनित्र, ठीक है ना, तथा दिष्ट धारा जनित्र में क्रमशः होती है, क्या होती है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी, सरमी वलय जो है ये विद्युत जनित्र में होता है और विभक्त वलय जो है ये दिष्ट धारा जनित्र में होता है। चलिए, दिष्ट धारा को हम इंग्लिश में डायरेक्ट करंट कहते हैं। धारा दो प्रकार की होती है, एक डीसी होता है और एक एसी होता है, अल्टरनेटिव करंट, जिसे हम प्रतिवर्ती धारा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14, देखिए क्या कहा गया है, समानांतर क्रम और श्रेणी क्रम में कौन कौन से जो है संयोजित होते हैं, मतलब कि कनेक्ट होते हैं। तो देखिए दोस्तों समानांतर क्रम में जो है ना, समानांतर क्रम में घरों में यूज होता है समानांतर क्रम, मतलब धारा जो है ये समानांतर क्रम में घरों में यूज होता है। उसके बाद दोस्तों श्रेणी क्रम में जो है ना धारा ये रेड लाइटों में और सजावटी लाइटों में होता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यदि एक 1500 वॉट की, ये कह सकते हो जो रोड जो लगाते हैं पानी को गर्म करने के लिए, तो यदि एक 1500 वॉट की रोड रोड रोजाना 3 घंटे पानी गर्म करती है तो 15 दिनों में इसके द्वारा उपयोग में ली गई विद्युत मतलब ऊर्जा कितनी होगी, ये आपको बताना है। तो कैसे निकालेंगे? तो सिंपली आपको क्या करना है, सबसे पहले जो है ना देखिए कितना ऊर्जा जो है खर्च हो रहा है 15 दिन में, ये निकालिए। अगर रोज 3 घंटे ये रोड जो है चल रहा है तो, तो देखिए आप क्या कीजिए, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ गुना में आप क्या कर दीजिए, 3 गुना में 15 कर दीजिए, तो 15 दिन का निकल जाएगा। अब ये जो आंसर आएगा ये वॉट में आएगा, जितना ऊर्जा खर्च हो रहा है ये वॉट में आएगा, उसे हमें किलो वाट में चेंज हो, करना होगा। तो कैसे करेंगे, पहले हम मल्टीप्लाई करते हैं। देखिए पंद्रह तिया पैंतालीस और दो जीरो और लगा दीजिए, पैंतालीस दो जीरो और लगा दिए, पैंतालीस सौ गुना में आप 15 कर दीजिए, देखिए कितना आता है।
जीरो जीरो पंद्रह पचे पचहत्तर के पाँच, ठीक ना, पंद्रह चौक साठ और सात सड़सठ, ठीक ना, ये कितना आ गया, इकाई दहाई सैकड़े हज़ार, दस हज़ार, सड़ साढ़े सड़सठ हज़ार वॉट आया। अब यहाँ पर वॉट में तो है नहीं, तो एक चीज़ आपको पता होना चाहिए दोस्तों, एक किलो वॉट बराबर एक हज़ार वॉट होता है, मतलब एक हज़ार वॉट जो है ना ये एक किलो वॉट के बराबर होता है। तो किलो वॉट में चेंज करने के लिए हम साढ़े सड़सठ हज़ार को हम जो है चेंज कर देंगे, ठीक ना, यहाँ पर एक हज़ार से भाग कर देंगे, क्योंकि एक हज़ार वॉट एक किलो वॉट के बराबर होता है, तो एक हज़ार से भाग कर देंगे तो यहाँ पर हमारा किलो वॉट में चेंज हो जाएगा। तो साढ़े सड़सठ पॉइंट ये सॉरी सड़सठ पॉइंट फाइव किलो वॉट, ठीक ना, हमारा आंसर आ गया, सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्लक्स का मात्रक क्या होता है, फ्लक्स को किसमें मापा जाता है? तो फ्लक्स को दोस्तों वेबर में मापा जाता है, मतलब फ्लक्स का एसआई मात्रक वेबर होता है। और अगर आपसे पूछा जाए कि दाब का एसआई मात्रक क्या होता है, तो पास्कल होता है। और अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों कि आवेश इलेक्ट्रिक चार्ज का एसआई मात्रक क्या होता है, तो कूलाम्ब होता है। और अगर आपसे पूछा जाए विद्युत सॉरी विद्युत प्रतिरोध, ठीक ना, इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस का एसआई मात्रक क्या होता है, तो ओम होता है। और जिस यंत्र के द्वारा मापा जाता है उसे हम ओम मीटर कहते हैं। ट्रांसफार्मर कार्य करता है, ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो ये दोस्तों अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है, याद कर लीजिएगा। इसे हम इंग्लिश में दोस्तों म्यूचुअल इंडक्शन कहते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ऐसा ट्रांसफार्मर जो धारा की उच्च वोल्टता को निम्न वोल्टा में बदल वोल्टता में बदल देता है उसे क्या कहते हैं? देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा दोस्तों अपचायी ट्रांसफार्मर, ठीक है ना। घरों में आने वाली धारा की वोल्टता व आवृत्ति कितनी होती है? हमारे घरों में जो विद्युत धारा आती है इसकी वोल्टता और फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, वोल्टेज। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा दोस्तों 220 वोल्ट होता है, ठीक है ना। और आवृत्ति को आपको पता है हर्ट्ज में मापते हैं, तो 50 हर्ट्ज की आवृत्ति से आती है। एक हॉर्स पावर कितने वॉट के बराबर होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट को पता होगा इसका आंसर, 746 वॉट के बराबर होता है। ये इंजन की शक्ति मापने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्यूज तार होता है, फ्यूज तार कम गलनांक वाला तार होता है या उच्च प्रतिरोध वाला होता है या दोनों होता है, ये आपको बताना है इनमें से। तो देखिए फ्यूज क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। जो फ्यूज होता है दोस्तों इसका उपयोग क्यों किया जाता है? जब घरों में दोस्तों हाई वोल्टेज का करंट आता है तो बाकी उपकरणों को बचाने के लिए ही फ्यूज लगाया जाता है, और इसमें जो तार लगा होता है ना उपकरण, ये बहुत ही कम गलनांक का होता है, क्योंकि हाई वोल्टेज आएगी तो फ्यूज पहले पिघलेगा, और फ्यूज जब पिघलेगा तो बाकी घरों की जो करंट की जो सप्लाई होगी वो कट जाएगी, रुक जाएगी, तो ऐसे में करंट फ्लो नहीं होगा और फ्यूज तक ही रुक जाएगा। तो कम गलनांक वाला होता है। अब उच्च प्रतिरोध, प्रतिरोध का मतलब होता है विरोध करने की पावर। अब उच्च प्रतिरोध होगा तो उतना ज़्यादा करंट को जो है रोक पाएगा, तो ये यही होता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी होगा। I hope आपको समझ में आया होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आजकल फ्यूज तार के स्थान पर उपयोग में लिया जा रहा है एमसीबी का प्रयोग किया जाता है, जिसका फुल फॉर्म होता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसी युक्ति जो वोल्ट मीटर, ओम मीटर व अमीटर तीनों का कार्य निष्पादित करती है उसे क्या कहते हैं? इसे दोस्तों मल्टीमीटर अब कहा जाने लगा है। ये तीनों का कार्य करता है। अब वोल्ट मीटर क्या करता है दोस्तों? तो ये वोल्ट मीटर वोल्टेज को मापने का कार्य करता है, ओम मीटर प्रतिरोध को मापने का कार्य करता है और अमीटर जो है विद्युत धारा को मापने का यंत्र है उसका कार्य करता है, ठीक ना। तो ये तीनों का कार्य मल्टीमीटर ही कर देता है। क्वेश्चन नंबर 24, हीटर का तापन जो तंतु होता है दोस्तों किसका बना होता है? ये दोस्तों नाइक्रोम का बना होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, रेफ्रिजरेटर कार्य करता है किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये दोस्तों न्यून दाब पर द्रव, ठीक है ना, लिक्विड का वाष्पन के सिद्धांत पर कार्य करता है। चलिए आगे क्वेश्चंस करते हैं। एक किलोवाट में कितने वॉट होता है? देखिए एक किलोवाट एक हजार वॉट के बराबर होता है, ठीक है। रेक्टिफायर क्या कार्य करता है? तो ये दोस्तों डायरेक्ट जो करंट होता है ना उसको अल्टरनेटिव करंट में बदलने वाली युक्ति है ये, मतलब कि डायरेक्ट करंट को अल्टरनेटिव करंट में बदलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्यूज तार मिश्र धातु है, मतलब फ्यूज तार जो है ना किस मिश्र कौन कौन सी धातु को मिलाकर बना होता है? तो फ्यूज तार दोस्तों ये बना होता है टीन और सीसा का, ठीक है ना, टीन और सीसा का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हीटर की जो प्लेट किसकी बनी होती है? हीटर की जो प्लेट होती है, तो हीटर की जो प्लेट होती है दोस्तों ये बनी होती है प्लास्टर ऑफ पेरिस और चीनी मिट्टी का, ठीक है ना। इन्वर्टर युक्ति रूपांतरित करती है। इन्वर्टर का क्या कार्य होता है दोस्तों? तो इन्वर्टर जो है ना ये क्या करता है दोस्तों, अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में चेंज करता है। देख लीजिए डीसी को एसी में रेक्टिफायर चेंज करता है और इन्वर्टर जो है ये एसी को डीसी में चेंज करता है। I hope आपको काफी कुछ समझ में आया होगा और ये सारा क्वेश्चन आप लोग कर लीजिएगा दोस्तों। इसमें से मोस्टली क्वेश्चंस आपके एग्जाम में फिर से आ सकते हैं, रिपीट होते हैं हर प्रीवियस।